हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त chef DS Mehra. दोस्तों, कई कमेंट आ रहे थे Bakery से रिलेटेड में, इंस्टाग्राम पे भी आए हुए थे कि हमें एक छोटी सी Home Bakery स्टार्ट करनी है, चाहे अगर हम घर में करना चाहें तो वो भी ठीक है, लेकिन हमें एक छोटी सी अगर बाहर अगर हम शॉप लेके छोटी सी अपनी Bakery स्टार्ट करना चाहें तो किस तरह के हमारे इक्विपमेंट लगेंगे जो हम इस चीज़ को यूज़ करके अपनी Home Bakery या फिर एक छोटा सा स्टार्टअप तैयार कर सकते हैं अपने Bakery के लिए। सो फ्रेंड्स, मैं आज उसी के बारे में बताने वाला हूँ कि आप अपने घर में या एक छोटी शॉप किस तरह से आप अपनी मार्केट में लगा के आप अपनी Bakery स्टार्ट कर सकते हैं। आज मैं इसी के बारे में बताने वाला हूँ। सो let's start करते हैं। सो फ्रेंड्स, जो सबसे पहला मेन इक्विपमेंट होता है वो है ओवन। आप ओवन कौन सा लें? देखिए, मार्केट में कई तरह के ओवन आ रहे हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आपको घर में एक छोटा सा स्टार्टअप शुरू करना है तो आप एक छोटा सा ओवन ले सकते हो, जिसे हम बोलते हैं सिंगल डेक सिंगल ओ सिंगल ट्रे, ठीक है। यानी कि उसमें एक ही ट्रे जाएगी, एक ही सिंगल डेक होगा, जिससे आप कोई भी अपना स्पॉन्ज हो जाए, कोई भी अपनी ब्राउनी हो जाए, टी cake हो जाए, मफिन्स हो जाए, स्पॉन्ज हो जाए, अच्छी तरीके से बेक कर सकते हैं सिर्फ एक ही उससे के एक सिंगल डेक ओवन से। डेक ओवन भी कई तरह के आ रहे हैं। पहला हो गया इलेक्ट्रिक पे, दूसरा हो गया गैस से। जो गैस से चलते हैं दोस्तों, आपको पता ही, जो अपने घर में एलपीजी सिलेंडर होता है उससे कन्वर्ट होता है, यानी कि उससे उसका मिक्स करके अपने जो वायर होती है वो गैस में जाती है सप्लाई के तौर पर अपने ओवन में, ठीक है। तो उससे वो गैस ओवन से चलता है। लेकिन इलेक्ट्रिक ओवन में दोस्तों अपना जो सिंगल फेस ओवन होता है वो उसी तरीके से चल सकता है, यानी कि उसमें आपको कॉमर्शियल मीटर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उसमें आप सिंगल फेस से भी, यानी जो घर के जो अपना मीटर होता है उससे भी आप चला सकते हैं, जो कि आपकी Bakery के लिए बहुत बढ़िया सिस्टम रहता है कि आप अपनी एक छोटी सी Home Bakery स्टार्ट कर सकते हैं। वैसे तो दोस्तों ओवन कई तरह के आ रहे हैं, ओटीजी भी आ रहा है, एक दूसरे तरीके का सिस्टम है वो भी आ रहा है, लेकिन आप चाहे तो सिंगल एक छोटी सी Bakery शुरू करने के लिए आपको लिए सिंगल डेक सही रहेगा, जो आपको अच्छी तरीके से सब समझ में आ जाता है, यानी कि उसके जो सिस्टम होते हैं बहुत ही ईजी होते हैं। दोस्तों जो सेकंड इक्विपमेंट है वो है पैलेंट्री मिक्सचर। अगर आप कोई भी अपना क्रीम अगर फैट नहीं हो तो cake के लिए तो हमें पैलेंट्री मिक्सचर की ज़रूरत पड़ती है। पैलेंट्री मिक्सचर में भी दोस्तों तीन तरह के आते हैं, उसमें एक आता है हुक, जिससे हम अगर छोटा सा कोई भी अगर ढाई सौ ग्राम का दो सौ ग्राम का अगर डो लगाना चाहे तो उसमें लगा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों जो हमारा लीटर अगर आप पैलेंट्री मिक्सचर लोगे तो छोटा अगर हम Home Bakery में ले रहे हैं तो पाँच लीटर का लेना, जिससे कि आप एक किलो अगर क्रीम अच्छी तरीके से फेंटना चाहो तो उसमें आप फेंट सकते हैं। इसलिए उसमें जो इक्विपमेंट जाता है दोस्तों वो विक्स से जाता है, जो मैंने आपको बताया सेकंड नंबर पर होता है हुक। हुक से अगर आप कोई भी अगर डो लगाना चाहे ढाई सौ ग्राम का, वो भी आप उससे लगा सकते हैं। तीसरे नंबर पर दोस्तों पैडल होता है। अगर आप कोई भी टी का मिक्सचर लगाना चाहे, मफिन का मिक्सचर लगाना चाहे तो छोटे स्मॉल तरीके से आप उसको भी पैलेंट्री मिक्सचर पे यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तीन तरह के अटैचमेंट होते हैं जो हम ये पैलेंट्री मिक्सचर में यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों जो तीसरा इक्विपमेंट है वो भी पैलेंट्री मिक्सचर है, क्योंकि आप मान लो कोई भी अगर छोटा सा डो लगाना चाहो या एक किलो का दो किलो का आप डो लगा रहे हो, अगर आप Bakery स्टार्ट कर रहे हो तो आपको ब्रेड की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप ब्रेड नहीं बनाना चाहें तो इस चीज़ को अवॉइड कर देना, यानी कि पैलेंट्री मिक्सचर को मत लेना। और जो मैं आपको बताऊंगा लास्ट में जो ब्रेड स्लाइसर, उस चीज़ को भी मत लेना, क्योंकि अगर आप ब्रेड से रिलेटेड कोई काम नहीं करोगे तो इस चीज़ की ज़रूरत नहीं है। अगर आप Home Bakery स्टार्ट कर रहे हो तो आपका एक छोटा सा पैलेंट्री मिक्सचर पड़ेगा वो पाँच लीटर का। अगर आपको थोड़ा बहुत बड़ा लेना है तो आठ लीटर का ले सकते हैं या दस लीटर का ले सकते हैं।
दोस्तों जो अगला जो इक्विपमेंट है वो है प्रूफिंग चैम्बर, जिसमें हम ब्रेड प्रूफ करने के लिए रखते हैं फ्रेंड्स, चाहे अपने क्रोसो हो जाए, डेनिस हो जाए या मल्टीग्रेन ब्राउन ब्रेड, किसी भी तरह के प्रकार के हमारे जो ईस्ट प्रोडक्ट होते हैं प्रूफिंग के लिए रखते हैं दोस्तों। तो हमें प्रूफिंग की करने की ज़रूरत पड़ जाती है, तो इसलिए हम प्रूफिंग चैम्बर लेते हैं। चाहे आप अगर आप स्मॉल तरीके से जो आप स्टार्ट करना चाहें तो छः छः ट्रे का दोस्तों प्रूफिंग चैम्बर आता है, तो आप उस चीज़ को भी परचेज कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स अगेन मैं आपको यही बात बोल रहा हूँ कि जब आप अगर कन्फेक्शनरी स्टार्ट कर रहे हैं तो अगर आपको प्रूफिंग चैम्बर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको ब्रेड स्लाइसर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जब आप खाली अगर cake बनाना शुरू कर रहे हैं तो इस चीज़ की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको सिर्फ अगर cake बना रहे हैं तो आपको ओवन की ज़रूरत है, प्लांटर मिक्सचर की ज़रूरत पड़ेगी, तो इन सब चीज़ों की फ्रेंड्स आपको ज़रूरत पड़ सकती है। फ्रेंड्स मैंने आपको बताया कि अगर आप छोटी सी Bakery स्टार्ट करना चाहते हैं, अगर आप Bakery और कन्फेक्शनरी दोनों अगर आप स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपको ओवन लेना होगा। एक तो डेक ओवन जो मैंने आपको बताया one deck one tray oven, यानी कि उसमें खाली एक डेक ओवन होगा और आप उसमें एक ट्रे डाल सकते हैं, ठीक है। जो सेकंड मैंने आपको बताया पैलेंट्री मिक्सचर यूज़ करेंगे, पाँच लीटर का एक लेंगे। और जो तीसरा पॉइंट जो मैंने बताया था, जो तीसरा अगर आप इक्विपमेंट लेंगे वो भी पैलेंट्री मिक्सचर लेंगे, वो ट्वेंटी लीटर्स का लेंगे, क्योंकि अगर आप उससे अगर डो बनाना चाहो, किसी भी तरह का अपना जो डो होता है, प्रोडक्ट होता है ब्रेड से रिलेटेड में, क्रोसो डेनिस अगर बनाना चाहो तो उससे भी आप दो किलो का तीन किलो का आराम से डो लगा सकते हो। तो इसीलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि पैलेंट्री मिक्सचर की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप चाहते हो कि इससे और अच्छा लेने के लिए तो देखिए पैलेंट्री मिक्सचर भी अलग से होता है, मतलब अगर आप पैलेंट्री मिक्सचर भी ले सकते हैं और स्पाइरल मिक्सचर भी ले सकते हैं। ये स्पाइरल मिक्सचर जो दोस्तों जो होता है वो खाली डो नीडिंग का ही काम करता है, यानी कि आप उसमें खाली डो नीडिंग ही कर सकते हैं। जो आपका डो नीडिंग होता है वो अच्छी तरीके से कर देता है, जो कि पैलेंट्री मिक्सचर में थोड़ा टाइम लग जाता है, तो इसलिए थोड़े अलग अलग होते हैं इक्विपमेंट। अगर मैं अपनी तरफ से बताऊँ तो आप पैलेंट्री मिक्सचर लेना, उससे ये होता है फ्रेंड्स, क्योंकि उसमें तीन तरह के आपको टूल वगैरह मिल जाते हैं, यानी कि आपको हुक भी मिल जाएगा, पैडल भी मिल जाएगा और विक्सिंग करने का विक्स भी मिल जाता है। तो ये तीन तरह के आपको टूल मिल जाते हैं उसमें। अगर उससे चाहे आप अगर डेढ़ किलो का दो किलो का डो लगाना चाहे तो वो भी लगा सकते हैं। कोई भी अगर आप मिक्सचर बनाना चाहे ब्राउनी से रिलेटेड कोई भी अपना मिक्स के तौर पर, तो आपको पैडल यूज़ यूज़ कर सकते हैं। जो अपना कुकीज़ वगैरह होता है ना, तो उसमें भी आपकी हेल्प हो जाएगी, जो आपका पैडल कर लेगा। जो तीसरे में आपको बताया विक्स, अगर आप स्पॉन्ज लगाना चाहो या फिर प्रीमिक्स अगर यूज़ करते हैं, तो इसलिए मैंने आपको बोला हुआ है कि जो अपना पैलेंट्री मिक्सचर है ट्वेंटी लीटर्स का, वो सही रहता है। और जो फोर्थ नंबर में मैंने आपको बताया कि प्रूफिंग चैम्बर लेना, प्रूफर जहाँ पे जैसे हम ब्रेड को प्रोडक्ट को ईस्ट के लिए फर्मेंटेशन के लिए रखते हैं, तो इससे ये होता है कि जो उसमें ब्रेड अगर हम डालते हैं तो उससे फर्मेंट होना स्टार्ट हो जाता है किसमें, प्रूफर चैम्बर में डालने से। तो इसीलिए उसका मॉइस्चर बनाने के लिए, ब्रेड की क्वालिटी अच्छी करने के लिए प्रूफर चैम्बर लेना जरूरी हो जाता है, ठीक है। जो अगला अगला इक्विपमेंट जो मैंने आपको बताया था वो है ब्रेड स्लाइसर। अगर जो आपकी ब्रेडें हैं ठंडी होने के लिए कट करने के लिए कैसे करोगे, अगर हाथ से करोगे तो टेढ़े मेढ़े हो जाएंगे और आपका टाइम भी वेस्ट होगा। तो इसलिए ब्रेड स्लाइसर लेना जरूरी हो जाता है, जो कि आपका जो ब्रेड का जो साइज़ होगा इक्वल साइज़ पर आप कट सकते हैं। कोई भी अगर ब्रेड काटोगे तो वो इक्वल साइज़ पर कटेगी, तो इसलिए हमें ब्रेड स्लाइसर लेना होता है। और बाकी छोटे मोटे इक्विपमेंट तो होते हैं फ्रेंड्स, जैसे अपना वेट मशीन हो गया, मेजरिंग मशीन हो गया, कोई भी अपना टूल हो गया, मोल्ड हो गया, ब्रेड से रिलेटेड में हो गया, मफिन मोल्ड हो गए। दोस्तों ये अलग हो गए, ये तो यूटेंसिल्स हो गए, लेकिन मैंने आपको जो मेन चीज़ बताई है वो अपने Bakery के इक्विपमेंट बताए हुए हैं कि जिसमें सबसे ज़्यादा आपकी लागत लगती है, पैसे जिसमें सबसे ज़्यादा लगते हैं, तो ये कुछ इक्विपमेंट है friends. So I hope friends जो मैंने आपको बताया कि छोटे स्टार्टअप अगर आप Bakery शुरू करना चाहें तो उसमें किस चीज़ की ज़रूरत पड़ सकती है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी तरीके से सब समझ में आया होगा और अच्छी भी लगी होगी। फिर मिलेंगे नेक्स्ट इसी रेसिपी और नॉलेज में। मुझे इजाज़त, जय हिंद।